सीएनजी के बाद अब इलेक्ट्रिक गाड़ियों का चलन है। इस सेगमेंट में बड़ी कार निर्माता कंपनी में से एक maruti suzuki बड़ा धमाका करने वाली है। यह कार हुंडई कोना इलेक्ट्रिक और MG Z S EV जैसे धाकड़ गाड़ियों से मुकाबला करेगी। हम बात कर रहे हैं maruti EVx की। पहले यहाँ होगी लॉन्च। Maruti EVx एक बार फुल चार्ज होने पर यह कार लगभग 550 किलोमीटर तक चलेगी। इस कार में 60 kWh का बैटरी पैक दिया जा सकता है। यह कार 4300 mm लंबी है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार पहले यह कार ग्लोबल मार्केट में लॉन्च होगी। इसके बाद इसे भारत समेत अन्य देशों में लॉन्च किया जा सकता है। Maruti EVx की ऊंचाई 1600 mm। हाल ही में पोलैंड के क्राकोव में कार का कैमोफ्लेज देखा गया था। फिलहाल यह कार टेस्टिंग स्टेज पर है। कंपनी ने इसके लॉन्च और डिलीवरी डेट के बारे में कोई खुलासा नहीं किया है। Maruti EVx की ऊंचाई 1600 mm है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार यह चार व्हील ड्राइव होगी, जिससे खराब रास्तों में इससे हाई पावर मिलेगी। Maruti EVx की चौड़ाई 1800 mm है। Maruti EVx की चौड़ाई 1800 mm है। कार में लेड डीआरएल और लाइट मिलेगी। सेफ्टी के लिए इसमें एयरबैग और एबीएस जैसे एडवांस फीचर्स होंगे। इसके अलावा कार में touch screen infotainment system, reverse parking sensor, power steering, power window, बड़े अलॉय व्हील ऑफर किए जाएंगे। कई इलेक्ट्रिक कार लॉन्च। यह कंपनी की कॉन्सेप्ट इलेक्ट्रिक एसयूवी कार है। कंपनी का इंडिया में आगामी कुछ सालों के भीतर कई इलेक्ट्रिक कार लाने की योजना है। बताया जा रहा है कि Maruti EVx EVx की शुरुआती कीमत 25 लाख रुपए एक्स शोरूम होगी। फिलहाल कंपनी ने इसकी पुष्टि नहीं की है। डॉट Maruti EVx में हाई टॉर्क और दो एक्सल। Maruti EVx में हाई टॉर्क और दो एक्सल मिलेंगे। इसमें फ्रंट और रियर में आरामदायक सस्पेंशन दिए गए हैं। इसमें USB charger, flared wheel arch जैसे फीचर्स मिलेंगे। अनुमान है कि यह कार ग्लोबल मार्केट में साल 2024 और भारत में 2025 तक पेश की जा सकती है।